Hello everyone, welcome back to Shalini DELEDClasses. कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे और टाइम टू टाइम अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। ठीक है, आज की जो यह क्लास है आपके सामने पेपर फिफ्थ है, जहाँ पे हम सोशल साइंस के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के सेट को देखेंगे। ये हमारा पहला सेट है बहुविकल्पी प्रश्न का। इनकी संख्या पंद्रह है आपके पेपर में जो आती है। यह हमारा पचास नंबर का पेपर होता है और दो घंटे का टाइम ड्यूरेशन होता है। काफ़ी स्कोरिंग सब्जेक्ट है, बिल्कुल भी लाइटली मत लीजिएगा, अच्छे से करते चलिएगा। पचास नंबर के जो तीन आपके पास जो है ना, वो तीनों पिलर बहुत अच्छे से तैयार करिएगा, वही आपके परसेंट बनाते हैं। आप शालिनी DELEDCLASSES के साथ बने हुए हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब बिल्कुल ना भूलें। जो भी लोग मेरे चैनल पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिए। जिन्होंने टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है वो उसको भी ज्वाइन कर ले। कमेंट बॉक्स में आपको पिन करके लिंक मिलेगा हर एक वीडियो में और चैनल के अबाउट में भी मिलेगा। आप दोनों जगह से कहीं से भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अपने क्वेश्चंस की सीरीज की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगर ये वीडियो आपके लिए किसी भी तरीके से हेल्पफुल है, आपकी मदद कर रहा है, तो एक कमेंट और एक लाइक ज़रूर करते हुए जाइएगा। तो चलिए देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन आज का यहाँ पे क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर है, भारत में वस्तु एवं सेवा कर कब लागू हुआ? कर यानी कि टैक्स, ठीक है। इसके चार ऑप्शन दिए हैं। ए एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को, बी ऑप्शन है दो अगस्त दो हज़ार पंद्रह को, सी ऑप्शन है सात मार्च दो हज़ार अट्ठारह को और डी ऑप्शन है छः सितंबर दो हज़ार उन्नीस को। करेक्ट आंसर क्या होगा आप सभी कमेंट करके बताइए। राइट आंसर इसका यहाँ पे है एक जुलाई दो हज़ार सत्रह। एक जुलाई दो हज़ार सत्रह भारत में वस्तु एवं सेवा कर कब लागू हुआ? GST, goods service tax, GST full form याद रखिएगा, पूछ लेगा आपसे। एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को। एक क्वेश्चन दो तीन तरीके से पूछा जा सकता है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। नील नदी का वरदान किसे कहा जाता है? नील नदी कहाँ पे है ये आपको पता है, जिसको भी पता है नील नदी कहाँ, किस कॉन्टिनेंट में फ्लो होती है, वो मुझे कमेंट करके आप सभी बताएंगे। अब देखते हैं नील नदी का वरदान किसे कहा जाता है। चीन को, मेसोपोटामिया को, मिस्र को। इसमें तीन ही ऑप्शन है, तीनों में से आपको चूज करना है। बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा कि नील नदी का वरदान किसे कहा जाता है। तो राइट आंसर इसका मैं आपको सभी को बता दूं, करेक्ट आंसर नील नदी का वरदान मिस्र को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? मिस्र को। आगे बढ़ते हैं, नो डाउट चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। मनुष्य ने सबसे पहले किस धातु की खोज की है? ये हम जो ह्यूमंस हैं, आदि मानव वगैरह जो थे, उन्होंने सबसे पहले किस धातु को खोजा था? तांबे को, सोने को, चांदी को, डी ऑप्शन है जस्ते को। तो बताइए राइट आंसर इसमें चारों में से कौन सा बेस्ट है, कौन सा होगा? मनुष्य ने सबसे पहले किस धातु को खोजा था? तो राइट आंसर मैं आप सभी को बता दूं, वो यहाँ पे राइट आंसर ए है, तांबे की खोज सबसे पहले हुई थी। किसकी खोज हुई थी? तांबे की। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नौपाषाण काल के औजार कैसे थे? नौपाषाण काल के औजार जो वेपन्स होते हैं वो कैसे थे? नौपाषाण काल के, आपको पाषाण काल पढ़ना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नौपाषाण काल, हर एक काल में कौन सा खोज हुई है, कब कैसे वहाँ पे आर्थिक व्यवस्थाएं थी, कैसे उनका पालन पोषण होता था, सब कुछ आपसे क्वेश्चन राइज कर लेगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, सिर्फ डीएलएड में ही नहीं, TET, super TET, CTET में भी बहुत पूछा जाता है और अदर एग्जाम्स में भी हेल्पफुल करेगा। तो बताइए, चपटे और खुरदुरे थे कि गोलकार थे कि कोर जैसे थे कि तीखे और चमकदार थे? राइट आंसर इसका क्या होगा आप सभी कमेंट करके बताइए पहले। तो राइट आंसर मैं इसका बता दूं, डी ऑप्शन करेक्ट है, तीखे थे और चमकदार थे। जैसे जैसे आप चीज़ों को करते जाते हैं वो चीज़ें इंप्रूव होती जाती हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा कैसे थे, तीखे और चमकदार थे। आगे देखते हैं नेक्स्ट, चीनी यात्री किसके शासनकाल में भारत आया था? चीन का एक यात्री था, वो किसके शासनकाल में इंडिया आया था? आपको यह बताना है, हर्षवर्धन के, चंद्रगुप्त मौर्य के, बिंदुसार के कि नंद के? कौन सा ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा फटाफट बताइए। तो राइट आंसर मैं आप सभी को बता दूं, चीनी यात्री हर्षवर्धन के काल में भारत आया था। किसके? हर्षवर्धन के काल में। अब आप सभी को मुझे कमेंट करके बताना है कि वह चीनी यात्री कौन था, क्या नाम था उसका। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या है। इतिहास का जन्मदाता किसे कहते हैं? इतिहास का जन्मदाता किसे कहते हैं? ये क्वेश्चंस काफ़ी बार पूछा गया है, ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फादर ऑफ हिस्ट्री किसे कहा जाता है? ए ऑप्शन हेरोडोटस को, बी ऑप्शन गैलीलियो को, सी ऑप्शन स्टीफन हॉकिंस को और डी ऑप्शन कोई नहीं। आप सभी को मैं बता दूं राइट आंसर इसका ए ऑप्शन करेक्ट है, हेरोडोटस को। फादर ऑफ हिस्ट्री कौन होते हैं? हेरोडोटस है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। किस काल में वैज्ञानिक विकास शुरू हुआ? ऐसा कौन सा टाइम पीरियड था जिसमें साइंटिफिकली डेवलपमेंट स्टार्टअप हुआ? कौन सा काल था वह, आपको यह बताना है। ए ऑप्शन पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, ताम्र पाषाण काल और लौह युग। राइट आंसर इसका क्या होगा? चारों ऑप्शन में से कौन सा टाइम पीरियड था? तो आप सभी को मैं बता दूं राइट आंसर यहाँ पे डी है, लौह युग, दैट मीन आयरन एज। उस समय ये जो साइंटिफिक था, इनोवेशन था, इन्वेंशन था, इन चीज़ों की स्टार्टअप हुई थी, बुनियाद शुरू हुई थी, उनका डेवलपमेंट अच्छे से हुआ था। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या है। किसी को भी कोई भी डाउट हो कमेंट के थ्रू पूछ सकता है। हाँ, आगे पीछे हो सकता है कि मैं वीडियो बनाती रहती हूँ लेकिन इतना सब कुछ देखना रहता है तो एक तो ऑप्शन हो सकता है कि कंफ्यूजिंग में वो गलत हो जाते हैं। तो अच्छी बात है कि जो गलतियाँ मुझसे हो जाती उसको आप ध्यान से देखते चलिए। और जिन लोगों ने भी बताया है कि मुझे ये चीज़ें मैम ये नहीं होगा, वो बहुत अच्छी बात है, मैं उनको thank कहती हूँ। कम से कम वो इस चीज़ को अच्छे से समझ के पढ़ तो रहे हैं, या ये नहीं कि मैं कुछ भी बता दूँ आप कुछ भी पढ़ लें। तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप भी फोकस के साथ पढ़िए कि ऑप्शंस कहीं गलत ना हो जाए, क्योंकि बी डी सी करने में थोड़ा कन्फ्यूज़न हो जाती है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या है। एट्थ क्वेश्चन आपके सामने है, कांस्य युग में किन सभ्यताओं का विकास हुआ था? कांस्य युग की सभ्यता जो थी वो कौन-कौन सी थी आपको बताना है। हड़प्पा थी, सिंधु घाटी थी, सुमेरिया थी कि कोई नहीं।
आप सभी को एक बात बताना चाहूँगी, देखिए अभी मैं कही रही थी और एक गलती सामने निकल गई। यहाँ पे नन नहीं होगा, उपरोक्त सभी होगा और राइट आंसर इसका उपरोक्त सभी होगा। कांस्य युग में जिन सभ्यताओं का विकास हुआ था वह यह तीनों सभ्यता थी। हड़प्पा की सभ्यता थी, सिंधु घाटी की भी सभ्यता थी और सुमेरिया की भी सभ्यता थी। ठीक है, नो डाउट। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या है। महापरिनिर्वाण से तात्पर्य है, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, महापरिनिर्वाण बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। ये वर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है। तो इसका राइट आंसर आप सभी को बताना है। ऑप्शन है बुद्ध के, महात्मा गौतम बुद्ध के ज्ञान प्राप्ति से है, गौतम बुद्ध के जन्म से है, या गौतम बुद्ध की मृत्यु से है, या कुछ नहीं। राइट आंसर इसका नौवें का क्या होगा तो मैं आप सभी को बता दूं सी ऑप्शन करेक्ट है, गौतम बुद्ध की मृत्यु से, उनकी डेथ से, उनकी डेथ से रिलेटेड ये शब्द है महापरिनिर्वाण। आगे देखते हैं नेक्स्ट, नासा की स्थापना कब हुई। अब आप सभी की रिस्पॉन्सिबिलिटी मुझे ये बताना कि नासा क्या है। ठीक है, यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिया है, करेक्ट आंसर आप सभी को बताना है। फटाफट बताइए कि स्थापना कब हुई है नासा की। तो मैं आप सभी को बता दूं राइट आंसर इसका ए ऑप्शन करेक्ट है, 1958 में नासा की स्थापना हुई है। आगे देखते हैं नेक्स्ट, इसरो की स्थापना कब हुई। इसरो की स्थापना कब हुई आप सभी को ये भी मुझे बताना है कि इसरो क्या है। मैं भी देखती हूँ कि किसको पता है इसरो और नासा क्या है। 1960, 1967, 1968, 1969। करेक्ट बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा इसरो की स्थापना से। आप सभी को बता दूं, जैसा आप ऑप्शन देख रहे हैं डी ऑप्शन करेक्ट 1969। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या है। नासा और इसरो का फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा, पूछा जाता है, बहुत बार पूछा गया है। नगर पंचायत का कार्यकाल, नगर पंचायत का टाइम पीरियड कितने का होता है? तीन साल, नौ साल, दस साल, पाँच साल। कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? नगर पंचायत का टाइम पीरियड, टाइम ड्यूरेशन का पूछ रहा है, जो उनका वर्किंग टाइम पीरियड उनको अलॉट किया जाता है वो कितना होता है। आप सभी को बता दूं राइट आंसर आपके सामने है पाँच साल। कितना होता है? पाँच साल, फाइव ईयर्स। आगे देखते हैं, नो डाउट चलते हैं। तेरहवां क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, पहिए का आविष्कार कब हुआ? पहिया यानी कि व्हील, व्हील का इन्वेंशन कब हुआ? मध्य पाषाण काल में, नौ पाषाण काल में, पूरा पाषाण काल में कि किसी में नहीं? ये व्हील का इन्वेंशन कब हुआ आप सभी को बताना है। चारों ऑप्शन में से कौन सा करेक्ट है मुझे बताइए। आप सभी को मैं बता दूं राइट आंसर है नौ पाषाण काल। नव पाषाण काल में पहिए का आविष्कार हुआ। अब ये पहिए से क्वेश्चन और पूछा जाता है कि इनका क्या यूज़ था, तो लोग इससे बैलगाड़ी चलाते थे, सूत भी काटते थे और जो वो होता है ना मिट्टी के बर्तन जो बनते हैं वो भी इसकी सहायता से वो बना लिया करते थे। तो ध्यान रखिएगा ये तीन मेन उनके उपयोग समझ में उनको आए थे और दूर आने जाने के लिए तो थे ही।
विश्व का सबसे गहरा महासागर, पूरे वर्ल्ड में सबसे गहरा महासागर कौन सा है? कौन सा ओशियन सबसे डीपेस्ट है, सबसे गहरा है? बताइए। प्रशांत महासागर है कि हिंद महासागर है कि अटलांटिक महासागर कि आर्कटिक महासागर है? तो राइट आंसर इसका क्या होगा, करेक्ट बताइए आप सभी। तो आप सभी को मैं बता दूं, ए ऑप्शन is correct, प्रशांत महासागर, इंडियन ओशियन सबसे गहरा है। आप सभी को कितने महासागर हैं उनकी संख्या मुझे कमेंट करके बतानी और पूरे सब जितने भी हैं उनके सबके नाम बताने, देखती हूँ किसको पता है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, वेदांग कितने हैं। ये क्वेश्चन बहुत आता है, बहुत ज़्यादा आता है। और एक बात और बताना चाहूँगी, एग्जामिनर जब आए थे, मैं जब डीएलएड का प्रैक्टिकल दे रही थी तो मुझसे यही क्वेश्चन पूछे थे। मेरे में एक बात है कि अगर मुझसे कोई कुछ पूछ लेता है, मैं गलत आंसर दूँ या गलत सही आंसर, मैं आंसर ज़रूर देती हूँ। अगर मेरा गलत है तो वो अगर सामने वाला बता दिया तो ठीक, नहीं बताया तो मैं उसको खुद से देखूँगी और मुझे वो चीज़ कभी नहीं भूलती है, मुझसे चाहे जो पूछा गया हो। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था, कितने सालों की बात है, फिर भी मैं आपको बता रही हूँ, ये याद रखिएगा, पूछा जाता है। वेदांगों की संख्या कितनी है, कितने हैं? एक है, पाँच है, आठ है, छः है। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो आप सभी को मैं बता दूं, इसका राइट आंसर है छः। क्या है? छः। वेदांग कितने हैं? छः। अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, वो छः वेदांग के नाम आप मुझे बताइए, देखती हूँ किसको याद है। सिक्सटीन क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, पंचायत व्यवस्था में कार्य कितने स्तर पर होता है? जो पंचायती सिस्टम है, पंचायती सिस्टम उसमें जो लेवल पे कार्य होता है वो कितने लेवल में डिवाइड है, कितने स्तर पर होता है? एक, आठ, छः, तीन। राइट आंसर इसका क्या होगा? तो राइट आंसर आपके सामने है डी ऑप्शन is correct. क्या है? डी ऑप्शन करेक्ट है, तीन स्तर पर होता है। अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी वो तीन स्तर के नाम मुझे आप सभी को बताने हैं। आगे देखती हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। ये रहा आपके सामने सत्रहवां क्वेश्चन, ग्राम शिक्षा समिति का अध्यक्ष कौन होता है? ग्राम शिक्षा समिति, नाम से ही पता चल रहा है, ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन फंसता है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। ग्राम शिक्षा समिति का अध्यक्ष कौन होता है? ग्राम प्रधान, अभिभावक, पदाधिकारी की कोई नहीं। राइट आंसर इसका क्या होगा सत्रहवें का? आप सभी को मैं बता दूं, करेक्ट आंसर इसका है ग्राम प्रधान। क्या है? ग्राम प्रधान। ग्राम प्रधान कौन होता है? वो ग्राम शिक्षा समिति का अध्यक्ष होता है। जो ग्राम शिक्षा समिति में क्या कार्य करवाना है, क्या अपडेट ले आना है, कैसे कंट्रोल करना है, सारा नियंत्रण उनके हाथ में, उनकी देखरेख में होता है। करेक्ट है, नो डाउट। आगे बढ़ते हैं। अठारहवां क्वेश्चन आपके सामने है, नगर पंचायत कितने वर्षों के लिए बनाई जाती है? जो नगर, जो नगर पंचायत का चुनाव होता है वह कितने वर्षों के लिए बनाई जाती है या उनका टाइम पीरियड कितना होता है, उनका कार्यकाल कितना होता है? एक साल होता है, कि तीन साल होता है, कि चार साल होता है, कि पाँच साल होता है? राइट आंसर आपके सामने यहाँ पर है डी ऑप्शन is correct, पाँच साल होता है, फाइव ईयर्स होता है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या है। जिले के चिकित्सा संबंधी दायित्वों का निर्वहन कौन करता है? आप जिस ज़िले में रहते हैं वहाँ पे सरकारी हॉस्पिटल है, हर ज़िले में है, ठीक है, गए भी होंगे नहीं भी गए बात की बात है। वहाँ का जो संचालन है दवाओं का, मरीजों का, बेडशीट का, लाइट का, बिजली का, पानी का, सफाई का, ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेता है? Who is responsible for all the duties? तो आप सभी को बताना इसका राइट आंसर क्या होगा। मुख्य चिकित्सा अधिकारी सीएमओ, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र या सीएमएचओ। ध्यान रखिएगा सीएमओ और सीएमएचओ दोनों मिलता जुलता है, कंफ्यूज नहीं होइएगा। आप सभी बताइए राइट आंसर का क्या होगा। आप सभी को मैं बता दूं राइट आंसर है मुख्य चिकित्सा अधिकारी सीएमओ। अब आपको सीएमओ का फुल फॉर्म इंग्लिश में मुझसे नहीं पूछेगा, आपको ये थोड़ा ध्यान रखना है। पूछ लेगा, क्वेश्चन पूछा जाता है और आपको नहीं पूछा जाए क्वेश्चन तो आप एक नागरिक हैं तो आपको ये बात पता होनी चाहिए। बहुत जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन है, ठीक है। सीएमओ हर जो होते हैं, हर ज़िले में एक सीएमओ होता है, हर हॉस्पिटल का संचालन वही कर रहा है। हॉस्पिटल में कोई भी अनहोनी हो जाएगी, कुछ भी होगा, उसके लिए सबसे पहले सीएमओ को पकड़ा जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या है। नासा का मुख्यालय कहाँ है? ये देखिए, अभी आपसे टाइम पीरियड, अभी आपसे उसका स्थापना पूछी तब पूछा उसका मुख्यालय कहाँ है, और मैंने आपसे क्या पूछा है कि ये क्या है और आपको उसका जो फुल फॉर्म है वो मुझे कमेंट करके बताना है, ठीक। ऐसे एक सोचिए, एक टॉपिक है, कितना क्वेश्चन अराइज हुआ, ऐसे क्वेश्चन आपको घुस घुस के पढ़ना, इसको कहते हैं घुस के पढ़ना, ठीक है। कि आप एक टॉपिक पढ़ो, उससे इससे ज़्यादा कुछ बनेगा ही। नासा कहाँ है, नासा क्या है, फुल फॉर्म क्या है, कब बना, बस इससे ज़्यादा आपसे क्या पूछेगा, आपके डीलेट में इतना ही पूछेगा, ठीक। नासा का मुख्यालय कहाँ है? वाशिंगटन डीसी में है, इंडिया में है, यूके में है, जापान में है। आप सभी को बता दूं और पता है राइट आंसर यहाँ पे है वाशिंगटन डीसी, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। इक्कीसवां क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पे है, विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप, पूरे वर्ल्ड में सबसे छोटा स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट कौन सा है? आप सभी को बताना, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, अमेरिका, नन, कौन सा है? और आप किस कॉन्टिनेंट में रहते हैं ये आपको कमेंट करके मुझे बताना है, आप किस कॉन्टिनेंट में रहते हैं। तो राइट आंसर इसका है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप सबसे छोटा है, सबसे छोटा है, ये सबसे छोटा है। ये कहा जाता है कि जो चिड़िया का पंजा होता है पैर का, उसके समान का कुछ इसका स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया है। आगे देखते हैं नेक्स्ट, बाईसवां क्वेश्चन आपके सामने है, विश्व की सबसे लंबी नील नदी किस महाद्वीप में बहती है? देखिए एक क्वेश्चन दो तरीके से, विश्व की सबसे लंबी, तो सबसे लंबी नदी कौन सी हो गई? नील नदी। एक क्वेश्चन मिल गया। अब आपसे पूछ रहा है कि ये कहाँ बहती है, किस कॉन्टिनेंट में फ्लो होती है।
और एक चीज़ अभी बताना चाहूँगी, नील नदी और अमेजन नदी दोनों में कन्फ्यूज़न होती है, ठीक है। नील नदी लंबाई में सबसे लंबी है, लंबी का मतलब क्या होता है, उसकी लेंथ बड़ी है, बहुत दूरी तक फैली हुई है। लेकिन अमेजन नदी जो है वो चौड़ाई में सबसे ज़्यादा फैली हुई, चौड़ाई भी तो कुछ होती है, सबसे ज़्यादा चौड़ाई ब्रेथ में फैली हुई जो नदी है वो अमेजन नदी है, और नील नदी जो है वो लेंथ में सबसे नदी सबसे लंबी है। तो आपको दो क्वेश्चन मिल गए नदियों से। अभी आपसे पूछ रहा है कि कौन से महाद्वीप में ये फ्लो होती है, तो चलिए इसका राइट आंसर क्या होगा आप सभी को, अफ्रीका है, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया है कि कोई नहीं। तो राइट आंसर मैं आपको बता दूं, नील नदी अफ्रीका में फ्लो होती है। कहाँ पे बहती है? अफ्रीका में। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या है। ये देखिए और अच्छा क्वेश्चन मिल गया, वेदों की संख्या कितनी है? ये तो बिल्कुल सबका सही होना चाहिए, ठीक है। वेदों की संख्या कितनी है? तो तीन है, आठ है, नौ है, चार है, किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। राइट आंसर इसका डी है, चार है। अब वो चार कौन है ये आपको मुझे बताना है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है। एक क्वेश्चन कैसे कैसे ले आता है ये आपको समझना है। मैं आपको ये क्वेश्चन इसीलिए करवा रही हूँ कि आपको ऐसे ही बेसिक आएगा। मेरी रिक्वेस्ट है कि बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए, नब्बे प्लस बनाइए। जिस दिन रिजल्ट आएगा ना इतनी बढ़िया खुशी होगी वाकई में, मान लीजिए मेरी बात को, जिस दिन रिजल्ट आपका आएगा ना वाकई में बहुत अच्छी फीलिंग होगी, लेकिन आपको मेहनत करके पाना होगा वो चीज़। एक सेमेस्टर मेहनत से कर लीजिए फिर सारा काम हो जाएगा, ठीक है। कोई बात नहीं, देखते हैं नेक्स्ट क्या है। चौबीसवां क्वेश्चन आपके सामने, ये और बढ़िया क्वेश्चन आया, पुराणों की संख्या कितनी है? पुराण वैसे तो बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। अब उसमें से जो इम्पोर्टेंट है, जो क्वेश्चंस के रूप में बनता है वो आपको बताना है। वही मैंने इसलिए ये क्वेश्चन मैंने इसीलिए लिया है। अभी आप जब गूगल पर डालेंगे पुराणों की संख्या कितनी है तो आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा नंबर में, लेकिन जो क्वेश्चन में आता है ऑप्शन जो सरकारी तौर से सही कहा गया है उसमें अट्ठारह, सिक्सटी सेवन, नब्बे, डी ऑप्शन है बीस। तो बताइए चारों में कौन सा सही होगा? आप सभी को मैं बता दूं राइट आंसर है ए ऑप्शन करेक्ट है। पुराणों की संख्या कितनी है? अट्ठारह। ये जो संख्या है ये आप अट्ठारह एग्जैक्ट नहीं है, क्योंकि अट्ठारह को ही मान्यता दी गई है, इसीलिए अट्ठारह को सही कहा जाता है, वरना ये बहुत ज़्यादा संख्या में है, ठीक है। अब वो अठारह पुराण के नाम आपसे नहीं पूछेगा, आपको सिर्फ संख्या, इसकी सिर्फ संख्या पूछ लेगा, तो ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं नेक्स्ट, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? पूरे वर्ल्ड में सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट कौन सा है? अब आपको मुझे एक क्वेश्चन ये बताना है कितने कॉन्टिनेंट हैं, सभी कॉन्टिनेंट के नाम मुझे कमेंट करने हैं। अब और यहाँ और इसका करेक्ट आंसर बताइए कि कौन सा करेक्ट आंसर होगा। आप सभी की जानकारी के लिए बता दूं, और आप सभी को पता है और पता होना चाहिए, एशिया महाद्वीप, एशिया कॉन्टिनेंट, ठीक है। अब आप कहाँ रहते हैं ये मुझे आप कमेंट करके बताइए, मैं सबका कमेंट चाहती हूँ कि ये जानकारी आपको जनरल अवेयरनेस के तौर पर होनी चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, भारत के पड़ोसी देश कितने हैं? भारत के पड़ोसी देश कितने? आठ हैं, नौ हैं, छः हैं कि सात हैं? भारत के पड़ोसी देश की संख्या कितनी है?
इस ऑप्शन में मैं थोड़ी सी कंफ्यूज हूँ, कभी कभी ये आठ बोलता है, कभी कभी नौ बोलता है। करेक्ट इसका आंसर क्या होगा आप सभी मुझे कमेंट करके बताइए। इसका right answer A option correct है, भारत के पड़ोसी देश आठ हैं। लेकिन एक थोड़ी सी कंफ्यूजन मुझे अभी लग रही है, फिर भी जिसको भी क्लियर होगा मुझे भी कमेंट करके बता देगा। मैं ये ऑप्शन भी एक बार देख लूँगी फिर से दोबारा, क्योंकि कभी कभी आठ भी दे देता है, कभी कभी नौ भी दे देता है, तो थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, ध्यान रखिएगा, एक बार थोड़ा देख लीजिएगा आप भी। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, भारत का कौन सा राज्य सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है? इंडिया का ऐसा कौन सा स्टेट है जो इंटरनेशनल बाउंड्री को क्रिएट करता है, वो भी सबसे ज़्यादा लंबी, सबसे ज़्यादा लेंथ में? गुजरात की तटरेखा, हिमाचल की, गोवा की, कि कोई नहीं? सत्ताईस का राइट आंसर इसका क्या होगा कि ऐसी कौन सा राज्य की सीमा रेखा है जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा को बनाती है, वो भी सबसे लंबी, सबसे लंबी दूरी तक वो जो है इंटरनेशनल बॉर्डर लाइन को क्रिएट करके रखती है। वहाँ से क्या होता है, आयात निर्यात में बहुत ही फ़ायदा हो जाता है, बहुत ज़्यादा मतलब। तो राइट आंसर आप सभी को बता दूँ, गुजरात की तटरेखा। गुजरात की तटरेखा सबसे ज़्यादा लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा को फॉर्म करती है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या है। Thanks for watching. आज की क्लास यहीं तक। आज हमने टॉप सत्ताईस क्वेश्चंस को किया है, किसका कितना आंसर करेक्ट है वो मुझे कमेंट करके बताएगा। जो जो चीज़ें मैंने वहाँ पे पूछी है आप सभी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैं आपसे उम्मीद कर सकती हूँ कि आप सभी मुझे बताइए जो मैंने फुल फॉर्म पूछा है, जो भी चीज़ें मैंने पूछी है। देखती हूँ कि कौन अच्छे से पढ़ रहा है, कौन मेहनत मेरे साथ कर रहा है। अगर ये वीडियो हेल्पफुल है और अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और एक कमेंट ज़रूर करिएगा। इस तरह की बहुत सारी वीडियो के साथ दोबारा हम कल छः बजे फिर मिलेंगे शाम को। तो तब तक के लिए take care and keep watching.